आप सभी लोगों ने देखा होगा कि हाल ही में आपकी, आपका संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच आपका एक संयुक्त युद्धाभ्यास वज्र प्रहार हुआ है। और मैं पहले भी आप लोगों से कई बार बोल चुका हूँ कि इस तरह के क्वेश्चंस आपके जो भी युद्धाभ्यास से संबंधित हैं प्रीलिम्स में पूछ लेता है, फिर चाहे आपका स्टेट PCS का प्रीलिम्स हो या सिविल सर्विस का हो, और वैसे आपका वनडे एग्जाम में भी डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाता है, ठीक है। और एक बात और याद रखिए, जब आप लोग स्टेट PCS का हो या सिविल सर्विस का मेंस लिखते हैं, लिखित परीक्षा में आप लोग आंसर लिखते हैं, तो रक्षा सहयोग आप दोनों के संबंध लिख रहे होंगे, तब रक्षा सहयोग के रूप में आप लोग इसको भी शामिल कर सकते हैं वहाँ, ठीक है। कि एक तरह से दोनों के बीच रक्षा सहयोग भी होता है, कई युद्धाभ्यास भी होते हैं। तो आप लोग अमेरिका के भी जो भी आपके एक तरह से युद्धाभ्यास हो रहे हैं उन सबको भी याद रखा करिएगा। और आप लोग ये कहाँ हो रहा है ये भी याद रखा करिएगा। और एक पॉइंट ये भी याद रखना है आप लोगों को, पहली बार ये कब हुआ था, तो इनसे आपके क्वेश्चंस नॉर्मल बनते रहे हैं और बनते रहेंगे, ठीक है। और इसीलिए कह रहा हूँ कि आप लोग कम से कम एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा, जिससे क्या रहता है कि देश दुनिया की कम से कम न्यूज़ तो मालूम चले आप लोगों को। और आप देखते हैं कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस वही बनता है current affairs से जो काफ़ी चर्चा में रहा हो, समझ रहे हैं आप लोग। तो आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो आप लोग एक तरह से जनसत्ता ले सकते हैं या फिर दैनिक जागरण भी ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो इनको आप लोग और भी कई साइटें हैं, आप लोग वहाँ भी आप लोग देख, देख सकते हैं आराम से, ठीक है। तो आप देखेंगे ये है हमारा प्यारा भारत। और आप जानते हैं कि भारत 1947 में यानी कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली। और अगर हम लोग अपने पड़ोसियों की बात करें तो देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये आपका पड़ोसी बांग्लादेश है, यहाँ म्यांमार, ये भूटान, नेपाल दिख रहा है, ये ऊपर चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। याद रखिए हमारी सीमा अफगानिस्तान से भी लगती है, जो पाकिस्तान के कब्जे में पीओके वाला हिस्सा है ना, उसकी सीमा लगती है। और याद रखिए जलीय सीमा आपकी किससे लगती है, आपकी आपकी श्रीलंका से भी लगती है, ये भी आप लोग याद रखिए। और जलीय सीमा आपकी मालदीव से भी लगती है, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। इसके बाद आप जाएंगे तो देखिए ये है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। आप लोग देखेंगे ये है संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका के बारे में बात करूं तो इसकी राजधानी आपको वॉशिंगटन डीसी देखने को मिलेगी। और इसके बारे में आप लोग एक और पॉइंट याद रखिए, इससे स्वतंत्रता मिली थी आपकी 4 जुलाई 1776 को, 1776 को ये इसकी राजधानी है, ठीक है। और इसकी मुद्रा की बात करें तो आप सभी लोग जानते हैं कि डॉलर है इसकी मुद्रा। इसके पड़ोसियों की बात करें अगर संयुक्त राज्य अमेरिका की तो नीचे आपको मैक्सिको देख, मैक्सिको देखने को मिलेगा, ऊपर कनाडा, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और यहाँ आप लोग हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश को भी देख लीजिए, इससे भी आपका डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाएगा कि जो हाल ही में आपका संयुक्त युद्धाभ्यास वज्र प्रहार हुआ था, ये किस जगह हुआ था, भारत की किस जगह हुआ था, तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि यह है आपका हिमाचल प्रदेश। और आप सभी जानते हैं कि इसकी एक राजधानी शिमला है और दूसरी इसकी राजधानी है कहाँ, धर्मशाला। और भी एक पॉइंट इसमें आप लोग याद रख सकते हैं कि देखिए ऊपर इसकी सीमा लद्दाख से लगती है, जम्मू कश्मीर से भी लगती है, पंजाब से भी लगती है, हरियाणा से भी लगती है, उत्तर प्रदेश से भी लगती है और उत्तराखंड से भी लगती है। क्योंकि कई बार आपका क्वेश्चन पूछ लेता है कि किस राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आ जाते हैं आपके, ठीक है। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो चाइना से लगती है, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। और हिमाचल प्रदेश के बारे में आप जानते होंगे कि इसका, इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1971 को। और आप सभी लोगों को ये भी मालूम होगा कि यहाँ विधानसभा सीटें अड़सठ हैं, राज्यसभा सीटें तीन देखने को मिलेगी, लोकसभा सीटें चार देखने को मिलेगी, ठीक है। ये भी अगर क्वेश्चंस बनता है तो आराम से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग इस वज्र प्रहार आपका जो सैन्य अभ्यास है इसके बारे में। हाल ही में आप लोगों को देखने को मिलेगा भारत और अमेरिका के विशेष बलों द्वारा हिमाचल प्रदेश में संयुक्त युद्धाभ्यास वज्र प्रहार का आयोजन किया गया है। और इससे पहले भारत और अमेरिकी नौसेना द्वारा पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र में दो दिवसीय पैस, पैसेज सैन्य अभ्यास का आयोजन भी किया गया था। तो ये भी याद रखिए कि जो पैसेज सैन्य अभ्यास होता है ये भी आपका भारत और अमेरिका के बीच होता है। यहाँ एक आपका और शब्द आया हुआ है विशेष बल, तो इसके बारे में भी एक पॉइंट आप लोगों को याद रखना होगा। विशेष बलों के बारे में बात करें तो भारतीय सेना के विशेष बल के वे बल होते हैं जो भारतीय सेना की सीधी कमान के अधीन है और वे विशेष रूप से आप देखेंगे संगठित, प्रशिक्षित और सुसज्जित होते हैं और वे विशेष अभियानों के का समर्थन करते हैं। विशेष अभियान कानून प्रवर्तन, सैन्य और खुफिया ऑपरेशन करते हैं जो अपरंपरागत तरीकों और स्रोतों का उपयोग कर, करके किए जाते हैं। इन ऑपरेशंस का प्राथमिक लक्ष्य एक रणनीतिक या फिर सैन्य उद्देश्य को प्राप्त करना होता है। अमेरिका अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए 2003 और 2012 के बीच विशेष अभियानों पर निर्भर था। विशेष अभियानों का उद्देश्य आतंकवादियों की पहचान करना और उन्हें मारना होता है। भारत के बारे में बात करें तो विशेष बल 1966 में भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद, जो आपका 1965 में भारत और पाकिस्तान युद्ध हुआ था, उसके बाद इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और पैराशूट रेजिमेंट पहली विशेष संचालन इकाई थी और विशेष बल operation blue star, operation Pawan, operation cactus और कारगिल युद्ध में भी आपका शामिल हुआ था। तो ये भी आप लोग भारत के विशेष बल के बारे में भी याद रखिएगा।
वज्र प्रहार के बारे में अगर हम बात करें तो दोनों देशों के बीच बलों द्वारा इस संयुक्त अभ्यास का आयोजन बारी-बारी से भारत और अमेरिका में किया जाता है। कहने का मतलब है, बारी-बारी का कहने का मतलब है कि एक बार भारत करेगा, फिर दूसरी बार आपका अमेरिका करेगा, इस तरह से एक एक बार चलता रहता है। किसी भी देश में विशेष बल, सशक्त बलों की ऐसी इकाइयां होती हैं जिन पर गुप्त आतंकवाद निरोधक और अन्य विशेष अभियानों की जिम्मेदारी होती है। इसके बारे में हम लोग और भी बात कर चुके हैं। वज्र प्रहार का ग्यारहवां संस्करण हिमाचल प्रदेश के बकलोह में स्थित स्पेशल फोर्सेज ट्रेनिंग स्कूल में आयोजित किया गया है। तो याद रखिए वज्र प्रहार का ग्यारहवां संस्करण है जो आपका हिमाचल प्रदेश में हुआ है, ठीक है। वज्र प्रहार प्रहार के आपके दसवें संस्करण की बात करें तो 2019 में हुआ था और अमेरिका के सिएटल में हुआ था, ठीक है। तो 2019 वाला अमेरिका में हुआ था और आप जानते हैं कि 2020 में नहीं हुआ था, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि दुनिया पूरी कोरोना से जूझती रही है। 2020 तो आप समझिए कि कोरोना एक तरह से डकार गया, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। इसके लक्ष्य की बात करें तो संयुक्त मिशन योजना और परिचालन रणनीति जैसे क्षेत्रों में सर्वोत्तम प्रथाओं और अनुभवों को साझा करने के साथ साथ दोनों देशों के विशेष बलों के बीच अंतर संचालनीयता को बेहतर बनाना है। और याद रखिए संयुक्त सैन्य अभ्यास इसलिए भी किए जाते हैं कि दोनों देशों के बीच अच्छे संबंध रहें और एक तरह से आप समझिए रक्षा के क्षेत्र में भी सहयोग हो सके। और आप समझ सभी लोग जानते हैं कि आजकल आतंकवाद, आतंक जैसी घटनाओं से पूरी दुनिया प्रभावित है, तो इससे मुकाबला करने के लिए सभी लोग एक होकर मिलजुल कर काम करें, यही इनका एक तरह से उद्देश्य रहता है। और भी आप लोग याद रख सकते हैं कि भारत संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ भारत के अन्य युद्ध अभ्यास भी हैं और आप लोगों को चार ऑप्शन दे देगा और पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा आपका भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास नहीं होता है। इस तरह आपका सिविल सर्विस या स्टेट PCS में भी आपका क्वेश्चन बन जाएगा। तो याद रखिए युद्ध अभ्यास सेना सेना के बीच होता है युद्ध अभ्यास। कोप इंडिया ये वायु सेना के बीच होता है। रेड फ्लैग ये अमेरिका का बहुपक्षीय वायु अभ्यास है। और मालाबार युद्ध अभ्यास इसमें भारत, अमेरिका और जापान का त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास हो है, ठीक है। मालाबार युद्ध अभ्यास आपका भारत और अमेरिका तो है ही, इसमें आपका जापान भी इसमें शामिल है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। तो इस तरह के आपके जहां भी जिस भी देश के एक तरह से जिन देशों के बीच आपके युद्ध अभ्यास होते हैं भारत और दूसरे देशों के बीच, तो आप लोग याद रखा करिएगा, इनसे हर बार आपका क्वेश्चन से एक मिल ही जाता है एक आध दो, ठीक है। आप लोग याद रखिए, यही पॉइंट आपको याद रखना होगा।